कहा हो यार Zoya, पुरे कॉलेज में डूणती फिर रही हूं मैं तुम्हें यार, तुम्हेरा नंबर भी बन जा रहे है मुझे कहा जाने, यही हूं मैं, तुम्हें कुछ काम था मुझसे क्या मदलब कोई काम, मदलब मुझे कोई काम होगा, मैं तुमसे तब ही मिलूँगी, हाँ क्या हुए जोया, कुछ अपसट लग रहे हो, सब ठीक है नहीं, ठीक हूँ क्या हुए, इटली वाले से कोई नराज की चल रहे है क्या मुझे रेफरेंस बुक देखने हैं, मैं अपना बेजी जा रहे हुए जोया, क्या हुए यार, मैं किल शाम में तु आया हुए असलामबाद से मैं बताया तो था, मेरी कजन की शादी है, तुम्हें पिचर्स भी तो भी तो भीजी थी तुम ओफ-लाइन थी, तुम्हें देखी नहीना कोई रपलाई किया, कितनी बुरी बात है मैं सोचल मीडिया अब स्नमाल नहीं करते हैं, समझ आ गया है कि ओफ-लाइन होना और ओफ-ट्राक होने से बहतर है जोया इनकार मत कीजिएगा अरे शीरी, क्या तकलूफ कर रही है, आज यह आपको तंखा मिली है, वो भी पूरी नहीं मिली आज यह खर्च कर दोगी, घर का खर्च कैसे चलेगा, और इस दफ़ा तो पैसे भी कम मिले है इतने मिल गए हैं कि करज अदा कर सकूँ, इनकार न कीजिएगा प्लीज आप, आपने अपने बेटे से बात की हाँ, मैंने एक बार कोशिश की थी, लेकिन आप तो जानती हैं आजकल की ओलाद को माबाप की कां सुनते हैं, जैसे ही मैंने बात शुरू की कन्नी खा गया सलीम साब मैं ये चाह रही थी कि आप अपने बेटे को जोया के बारे में सब कुछ सच सच बता दे सचाई जानकर ही वो कोई फैसला करे तो ये उन दोनों के लिए बेतर होगा उस दिन पता नहीं रवानी में मैं क्या कह गई बाद में मुझे हैसास हुआ कि ठीक कर रही हैं आप ये बहुत जरूरी है और ये भी कि कोशिश कीची है कि आपका बेटा आपके दबाव में आकर मेरी बेटी से शादी ना करे सुया कि आगे की जिन्दगी के लिए ये जरूरी है ठीक कर रही है अच्छा फिर मैं चलती हूँ ये आप रख लीजे कर दो करीजय कर दो कर रही है कर दो कर दो कर दो झाल झाल